इंडिया का हर घर का हल्का फुल्का फेवरेट ब्रेकफास्ट आज बनाने जा रही हूँ, खिला खिला poha. और ये बहुत ही जल्दी बनने वाला हेल्दी और स्वादिष्ट नाश्ता है और इसका स्वाद बहुत ही लाजवाब होता है। यदि मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसमें वेजिटेबल्स डाल देने से ये और भी हेल्दी बन जाते हैं। ठंडी के दिनों में बनाने में ये और भी स्वादिष्ट बन जाती है, क्योंकि ठंडी के दिनों में सारे सब्जियाँ अवेलेबल आसानी से हो जाती है। तो चलिए इसे बनाते हैं। poha बनाने से पहले सब्जियों को काट लेते हैं। दो गाजर को महीन काट लिया है। दो प्याज को भी बारीक काट लेंगे। बीन्स को भी छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। और धनिया पत्ता धनिया पत्ता को भी काट कर रख लेंगे। हरी मिर्च काट लेंगे। दोनों टमाटर को भी बारीक काट लेंगे। और ये बॉयल आलू है, इसे भी छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। दो आलू को बॉयल करके लिया है मैंने। ये देखिए, आलू, गाजर, प्याज, बीन्स, धनिया पत्ता, टमाटर, एक टुकड़ा अदरक, करी पत्ता और बादाम, मटर और हरी मिर्च। और ये poha है, जिसको चूर, चिवड़ा बोलते हैं। इसे मैंने दो डब्बा लिया है। इस डब्बे से दो डब्बा मैंने लिया है। ये मीडियम साइज़ का poha है, न पतला है न मोटा है। इसे पानी से धो लेंगे और पूरे पानी इसमें से हटाएँगे नहीं, थोड़े पानी इसमें छोड़ देंगे, क्योंकि चूरा पानी सोखता है, इसलिए थोड़े पानी चूरे में डालकर छोड़ देंगे। अब इसमें सरसों तेल डालेंगे और एक चम्मच राई डालेंगे, हरी मिर्च डालेंगे। और ये राई छोटा वाला है, बिल्कुल बारीक वाला राई मैंने इसमें डाला है। अब करी पत्ता डाल देंगे।
इसके बाद प्याज डालेंगे। प्याज डालकर इसे अच्छी तरह से चलाएँगे। एक मिनट के बाद गाजर और बीन्स इसमें डाल देंगे। दो मिनट गाजर और बीन्स को भूनने के बाद इसमें हरा मटर डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से चलाएँगे चारों तरफ से। अब इसमें दो चम्मच नमक डालेंगे। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक इसमें डालिएगा, क्योंकि बहुत लोग थोड़े कम नमक खाना पसंद करते हैं, बहुत लोग ज़्यादा नमक खाना पसंद करते हैं। वैसे नमक थोड़े कम ही खाना चाहिए सेहत के लिए। मैं सींग दाना यानी बादाम को भूनना भूल गई थी, इसलिए दूसरे कढ़ाई में इसे फ्राई कर रही हूँ। आप चाहे तो बादाम को रोस्ट भी कर सकती हैं। थोड़ा सा तेल डालकर इसमें बादाम को भून लूँगी। अब ये देखिए सब्जियाँ पक गई हैं। अब इसमें बॉयल आलू को और टमाटर को डाल देंगे। आलू ऑप्शनल है, आपको आलू नहीं डालना है तो आप स्किप कर दीजिएगा, लेकिन थोड़े आलू डालने से अच्छा लगता है खाने में। ये देखिए बादाम भी भून गया। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब ये सब्जियाँ भी हो गई है। अब इसमें थोड़े सूखे मसाले ऐड करेंगे। इसमें आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच धनिया पाउडर और थोड़े से मिर्ची डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि पहले हरी मिर्च भी मैंने इसमें डाला है। बच्चों के लिए यदि बना रही हैं तो लाल मिर्ची या हरी मिर्ची थोड़ी कम ही डालिएगा। अब इसमें poha को डाल देंगे। ये देखिए मैंने पानी इसमें छोड़ा था पोहे में, अभी देखिए बिल्कुल इसमें पानी नहीं है। अब इसे अच्छी तरह से चलाएँगे चारों तरफ से, ताकि चूरा और सारी सब्जियाँ इसमें मिक्स हो जाए। अब इसमें अदरक को कद्दूकस करके डाल देंगे।
अब इसमें आधा नींबू डालेंगे। यदि आपको थोड़े से खट्टे ज़्यादा पसंद है तो आप एक नींबू पूरा इसमें डाल दीजिएगा। मैंने आधा नींबू इसमें डाला है। इसका बीज निकाल कर इसमें डालिएगा। अब इसे अच्छी तरह से चलाना है। ये देखिए, देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं। नींबू डालने के एक मिनट के बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा। poha बनकर तैयार है। अब इसमें चारों तरफ से बादाम और धनिया पत्ता डालकर इसे सजा देंगे। ये देखिए, लग रहे हैं ना कितने स्वादिष्ट। poha बनकर तैयार हो गया। ये poha हेल्दी है, आप बच्चों के लंच में भी इसे दे सकते हैं फटाफट बनाकर, और ये हेल्दी भी है। इसे गर्मा गर्म खाने में और भी स्वादिष्ट लगते हैं। प्लेट में poha निकालने के बाद आप इसमें मिक्सर भी डाल सकते हैं। ऑप्शनल है, मन है तो डालिए, मन है तो नहीं डालिए, लेकिन ऊपर से डाल देने से ये और भी टेस्टी हो जाते हैं। ये देखिए, अब इसे आप लोग गर्मा गर्म इंजॉय कीजिए। और यदि मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.